साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए यूपीपीसीएस, यूपीएससी, एसएससी, जीडी, एमपीपीसीएस और अन्य सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में बनता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हुए शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें तो सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कि कल हमने जो आपको करंट अफेयर कराई है उसमें से तीन प्रश्न रैंडमली आपसे पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को खुद ये चेक करना है कि कल वाली करंट अफेयर आपको याद है या फिर नहीं याद है। उसके बाद में Today Current affairs यानी आज के करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्नों की डिटेल में आपको जानकारी दी जाएगी विद फोटो के साथ में, जिससे कि चीज़ें आपको हमेशा के लिए याद हो जाएँ। उसके बाद में mp current affairs यानी कि मध्य प्रदेश करंट अफेयर के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बने होंगे उनके बारे में आपको फुल डिटेल में जानकारी दी जाएगी। उसके बाद में static gk, जैसे कि आपको पता है static gk अब हर प्रतियोगी परीक्षा में आती है, फेवरेट सब्जेक्ट बन गया static gk. तो static gk के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको कराया जाएगा जानकारी के साथ में। उसके बाद में करंट अफेयर से संबंधित एक अवार्ड डिस्कस किया जाएगा। उसके बाद होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था, उसका जवाब जिन लोगों ने भी दिया होगा उनका नाम आपको स्क्रीनशॉट के साथ में स्क्रीन पर दिखाई देगा। उसके बाद टुडे होमवर्क, यानी कि आज हम आपसे एक सिंपल सा प्रश्न पूछने वाले हैं जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी देखने को मिलेगा। तो चलिए बिना समय गवाए हुए सबसे पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। आइए देखते हैं रिवीजन के तीन अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न, अभी हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को दुबई का गोल्डन वीजा दिया गया है? सचिन तेंदुलकर, सानिया मिर्जा, फवाद मिर्जा या फिर विराट कोहली। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि सानिया मिर्जा को अभी हाल ही में गोल्डन वीजा दिया गया है दुबई का। इससे पहले शाहरुख खान और संजय दत्त को मिल चुका है। तो ये तीसरी ऐसी भारतीय हो गई हैं जिनको दुबई का गोल्डन वीजा मिला है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने अभी हाल ही में रुद्राक्ष सम्मेलन केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया? लखनऊ, वाराणसी, चंडीगढ़ या फिर ग्वालियर। आइए आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर है बी यानी कि वाराणसी, जिसे बनारस कहते हैं, वहां पर रुद्राक्ष सम्मेलन केंद्र का उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दुनिया की सबसे बड़े तैरते सौर पैनल का अनावरण किसके द्वारा किया गया, कौन से देश के द्वारा किया गया है? संयुक्त अरब अमीरात, सिंगापुर, मालदीव या फिर श्रीलंका। आंसर की बात करें तो सही आंसर बी यानी कि सिंगापुर के द्वारा दुनिया के सबसे बड़े तैरते सोलर पैनल का अनावरण किया गया है। यह 45 फुटबॉल के मैदानों के बराबर है। ठीक है, चलिए ये आपका रिवीजन हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं 18 जुलाई 2021 Today Current affairs. महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे सारे के सारे प्रश्न, बड़े ध्यान से आपको सुनते हुए आगे बढ़ना है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, देश का पहला ग्रेन एटीएम कहां पर स्थापित किया गया है? ग्रेन का अर्थ है अनाज वाला एटीएम, ठीक है ना। तो राजस्थान, केरल, बिहार या फिर हरियाणा। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर डी यानी कि हरियाणा में देश का पहला ग्रेन एटीएम यानी अनाज एटीएम की शुरुआत की गई है।
देखिए, हरियाणा सरकार ने गुरुग्राम में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर भारत का पहला ग्रेन एटीएम स्थापित किया है। सर, ये पायलट प्रोजेक्ट क्या होता है? तो देखिए, पायलट प्रोजेक्ट का अर्थ है कहीं पर पहले शुरुआत में कुछ दिनों के लिए इस चीज़ को लागू करना, फिर अगर वो चीज़ सही से काम करने लगे तो फिर उसको पूरे देश में, पूरे राष्ट्र में उसको लागू करना, यही पायलट प्रोजेक्ट कहलाता है। तो अभी पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर हरियाणा में इसको चालू किया गया है। जो नई मशीनें होंगी पाँच से सात मिनट के समय में लगभग सत्तर किलोग्राम अनाज निकाल सकती हैं। डिपो के बाहर राशन लेने के लिए लंबी कतारों में इंतजार करने वाले उपभोक्ताओं को इस एटीएम से राहत मिलेगी। अपना राशन कार्ड लेकर के जाइए, जैसे आपके पास एक कार्ड होता है एटीएम वाला, एटीएम में डालिए, अपना पिन कोड डालिए और आपका जो है सीधे पैसा निकल के आ जाता है। ठीक वही प्रोसेस यहाँ पर होगी। तो देखिए, अनाज मशीनें बायोमेट्रिक और टच स्क्रीन से लैस होंगी, यानी जैसे ही आप अपना अंगूठा रखेंगे आपका आधार कार्ड उस पर पूरा सामने आ जाएगा आपके, और आपको बता देगा कितना आपको चाहिए। पाँच किलो चाहिए, पाँच किलो पर क्लिक करेंगे टच स्क्रीन से पाँच किलो अनाज निकल करके आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। कोई लाइन वाइन का सिस्टम ही खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तो पहला ऐसा ग्रेन एटीएम कहाँ पर? हरियाणा में शुरू किया गया है। आगे बढ़ते हैं, देखिए, गर्भवती महिलाओं के लिए कोविड टीकाकरण अभियान मातृ कवचम की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या फिर जम्मू कश्मीर? आंसर की बात करें, सही आंसर है ए, यानी कि केरल के द्वारा भी हाल ही में कोविड टीकाकरण अभियान मातृ कवचम की शुरुआत की गई है। कुछ जानकारी देखिए, तो कोविड नाइन्टीन संक्रमण के खिलाफ राज्य की सभी गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण करने हेतु केरल सरकार के मातृ कवचम अभियान का भी हाल ही में शुभारंभ किया गया है। गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण हेतु विभिन्न सरकारी अस्पतालों में स्पोर्ट पंजीकरण किया जाएगा, यानी कि हर एक सरकारी अस्पताल बता दिया जाएगा कि जितनी भी गर्भवती महिलाएं हैं उनका टीकाकरण इस जगह पर होगा, ठीक है। अब गर्भवती महिलाएं गर्भावस्था के दौरान किसी भी समय दोनों वैक्सीन प्राप्त कर सकती हैं। पहले जो भी प्रेग्नेंट लेडीज़ होती थी उनको कोविड की वैक्सीन प्राप्त करना मना था, ठीक है ना। देखिए, केरल की बात कर लेते हैं तो केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन। राज्यपाल की बात करते हैं तो केरल के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। भारत, श्रीलंका और मालदीव की सेनाओं के मध्य नौसेना अभ्यास ऑपरेशन शील्ड का आयोजन कहां पर किया गया? हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, राजस्थान या फिर महाराष्ट्र? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर डी, यानी कि महाराष्ट्र में देश के मतलब कि जो भारत, श्रीलंका और मालदीव तीनों सेनाओं के बीच में ऑपरेशन शील्ड होता है उसका आयोजन किया गया है। देखिए कुछ जानकारी, तो वर्चुअल मोड के माध्यम से भारत, श्रीलंका नौसेना और मालदीव राष्ट्रीय सुरक्षा बल के बीच त्रिराष्ट्र table anti top anti narcotics और समुद्री खोज और बचाव अभ्यास एक्सरसाइज फील्ड शील्ड का आयोजन किया गया। अब इसमें क्या है, जैसे कि समुद्रों पर जो है सबसे ज़्यादा तस्करी होती है, ठीक है, नारकोटिक्स विभाग के द्वारा यहाँ पर इसकी निगरानी की जाएगी, किस तरह से हम तस्करी को रोक सकते हैं, इन सारी बातों को लेकर के ऑपरेशन शील्ड का यहाँ पर आयोजन किया गया है भारत, श्रीलंका और मालदीव की सेनाओं के बीच में। देखिए, टेबल टॉप अभ्यास और सिमुलेशन आभासी तौर पर चौदह और पंद्रह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को आयोजित किया गया। सर, ये आभासी तौर क्या होता है? देखिए, वर्चुअल मोड में का मतलब है कि देखिए कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो कोई भी चीज़ें आप मतलब कि बेसिकली ऐसे नहीं कर सकते सामने टू सामने बैठ करके, ठीक है ना। तो वर्चुअल मोड में इसका जो है शुभारंभ किया गया है को जो है आपके ऑपरेशन शील्ड का, ठीक है।
इसे मुंबई मैरीटाइम वॉरफेयर सेंटर यानी कि एम डब्ल्यू सी द्वारा समन्वित किया गया था। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी, बस आपको इतना याद रखना है। ऑपरेशन शील्ड किस किस के बीच होता है तो याद रखिएगा भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच में, ठीक है। सीधा ऐसा फैक्ट वाला प्रश्न आता है आपके लिए। अगला प्रश्न, किसानों को उनकी वांछित भाषा में सही समय पर सही जानकारी देने के लिए भारत सरकार ने कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? युवा किसान, किसान सारथी, अन्नदाता या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करें, सही आंसर है बी, यानी कि किसान सारथी के नाम से भारत सरकार ने यहाँ पर एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। कुछ जानकारी आपको देते हैं, देखिए तो सरकार ने किसानों को उनकी वांछित भाषा में सही समय पर सही जानकारी प्राप्त करने के लिए सुविधा के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म किसान सारथी लॉन्च किया है। इस प्लेटफॉर्म को तिरानवे आई सी ए आर स्थापना दिवस के अवसर पर लॉन्च किया गया था। डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से किसान कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों से सीधे कृषि और संबंधित क्षेत्रों पर व्यक्तिगत सलाह प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपने ये मोबाइल ऐप जो है अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लिया तो फिर आप जो है खेती से संबंधित कोई भी जानकारी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, आपके किसी भी पौधे में अगर कीड़ा वगैरह लग रहा है तो उसका फोटो खींच करके आप डायरेक्ट यहाँ पर वैज्ञानिकों को भेज सकते हैं और आपका वहाँ से सॉल्यूशन बता दिया जाएगा। तो किसान सारथी ऐप यहाँ पर अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? उत्तर प्रदेश का एक रेलवे स्टेशन है मंडुआडीह, अब इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? पंडित दीनदयाल जंक्शन, प्रयागराज जंक्शन, बनारस या फिर अयोध्या। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके अब बनारस कर दिया गया है। इस पर स्टार लगा लीजिए क्योंकि यह प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं में बिल्कुल आ सकता है, चाहे वो एस एस सी जी डी हो या फिर एमपी पुलिस या फिर एमपी एस आई हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, उत्तर पूर्वी रेलवे द्वारा मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस कर दिया गया है। नए पेंट किए गए साइन बोर्ड में हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी और उर्दू चार भाषाओं में बनारस लिखा हुआ। याद रखिएगा, हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी और उर्दू। अभी तक आपको संस्कृत में लिखा नहीं मिलता था, लेकिन अब संस्कृत में भी लिखा गया है। तो चार भाषाएं हो गई इस तरह। और ऐसा करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश और पहला railway station Banaras railway station हो गया, जिसे पहले मंडुआडीह रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाता था। ठीक है, मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का औपचारिक नाम बनारस रेलवे स्टेशन 16 सितंबर 2020 को ही कर दिया गया था। ठीक है, तो औपचारिक रूप से उसका नाम 16 सितंबर 2020 को ही कर दिया गया था कि इसका नाम जो है अब बनारस होने वाला है, लेकिन अब यहाँ पर साइन बोर्ड भी लगा दिया गया है। नई पहचान वाले स्टेशन कोड का, स्टेशन का कोड क्या होगा? तो बी एस बी एस जो है वो स्टेशन कोड होगा, जो मंडुआडीह रेलवे स्टेशन है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया गया? 15 जुलाई, 16 जुलाई, 17 जुलाई या फिर 18 जुलाई? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि 17 जुलाई को विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया गया। अब ये दिवस क्यों मनाया जाता है, इस वर्ष की थीम क्या रही है, आइए देखते हैं।
तो दुनिया भर में विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस प्रत्येक वर्ष 17 जुलाई को मनाया जाता है। यह अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक कृत्यों के खिलाफ न्याय की एक उभरती हुई आधुनिक प्रणाली का प्रतीक है। इस तिथि पर रोम संधि को अपनाने के बाद 2002 में औपचारिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय की स्थापना की गई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? 2002 में की गई थी, ये भी आपको याद रखना है। वर्ष 2021 का विषय क्या है, थीम क्या है? तो डिजिटल अर्थव्यवस्था में सामाजिक न्याय जो है वो इस वर्ष की थीम रखी गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से शुरुआत होता है आपका 18 जुलाई 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मध्य प्रदेश में हवाई संपर्क को मजबूत करने वाले कितने मार्गों को हरी झंडी दिखाई है? जैसा कि आपको पता है, नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया बन चुके हैं, जो मध्य प्रदेश के ग्वालियर से यहाँ पर बने हैं। तो याद रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। अब ग्वालियर और मध्य प्रदेश में विकास होना तय है। उन्होंने मंत्री बनते ही ये घोषणा कर दी है। देखिए, सात या फिर आठ या फिर नौ या फिर दस, कितने यहाँ पर जो हवाई मार्गों को हरी झंडी दिखाई गई है माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के द्वारा। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर बी, यानी कि आठ राज आठ जो है हवाई मार्गों को यहाँ पर हरी झंडी दिखाई गई है। सर्वे हवाई संपर्क वाले आठ जो है कौन कौन से हैं, आइए देखते हैं। तो नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 16 जुलाई 2021 को मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र और गुजरात तक हवाई संपर्क को मजबूत करने वाले आठ नए मार्गों को आभासी तौर पर झंडी दिखा दी गई है। ठीक है, तो किस किस को जोड़ेंगे? तो ग्वालियर को महाराष्ट्र यानी मुंबई से और गुजरात से जोड़ा जाएगा। देखिए, ग्वालियर मुंबई ग्वालियर, ग्वालियर पुणे ग्वालियर, जबलपुर सूरत जबलपुर और अहमदाबाद ग्वालियर अहमदाबाद रूट समेत लगभग आठ नए रूटों का परिचालन शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है, तो जो ग्वालियर है आपका, ग्वालियर को महाराष्ट्र और गुजरात से जोड़ा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। किस शहर में स्थित तानसेन रेसिडेंसी को अमेरिका का Trip Advisor travel choice category best of the best award 2021 मिला है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस पर आप दो स्टार लगा सकते हैं, इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। इंदौर, ग्वालियर, भोपाल या फिर जबलपुर। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि तानसेन रेसिडेंसी आपकी कहाँ पर है? तो ग्वालियर में। एक बार व्यापम में यह सीधा प्रश्न पूछा गया था कि तानसेन रेसिडेंसी कहाँ पर, तो तानसेन रेसिडेंसी ग्वालियर में है। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए, तो मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की बारह इकाइयों को वर्ष 2021 के लिए Trip Advisor annual travel award और निगम की ग्वालियर से तानसेन रेसिडेंसी को Trip Advisor travel choice category का best of the best award 2021 मिला है। तो मध्य प्रदेश की बारह इकाइयों को ये जो है अवार्ड दिया गया है, जबकि मध्य जो आपका मध्य प्रदेश है वो मध्य प्रदेश की ग्वालियर वाली रेसिडेंसी को यहाँ पर best of the best award मिला है, ये भी आपको याद रखना है। विश्वविख्यात पर्यटक मार्गदर्शी संस्था Trip Advisor United State of America के द्वारा इनकी घोषणा की गई। जो ट्रिप एडवाइजर किसके कहाँ की जो संस्था है, तो अमेरिका की संस्था है ट्रिप एडवाइजर, जिसके द्वारा ग्वालियर की रेसिडेंस जो आपकी ग्वालियर की तानसेन रेसिडेंसी है उसे best of the best award 2021 दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अगला सेगमेंट हमारा static gk का छुपा रुस्तम क्लास। छुपा रुस्तम क्लास इसका इसलिए नाम रखा गया है क्योंकि अगर आप static gk को कवर करते रहते हैं, एक मतलब जितने हम प्रश्नों को लेकर के आते हैं, अगर आप इसको क्लियर करते हुए चलते हैं तो लोगों को पता भी नहीं चलेगा आपका कब सिलेक्शन हो गया, और फिर लोग कहेंगे अरे ये तो छुपा रुस्तम निकला, ठीक है ना। इस वजह से इस क्लास का नाम छुपा रुस्तम रखा गया है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, भारत सरकार के द्वारा किस वर्ष को स्वर्णिम विजय वर्ष नाम दिया गया है? 2019, 2020, 2021 या फिर 2023। अब आज के जो आपको प्रश्न दिखाई देंगे ये करंट अफेयर से रिलेटेड होंगे, static gk के प्रश्न, ठीक है। तो बताइए किसको स्वर्णिम विजय वर्ष बताया गया है। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि वर्ष 2021 को स्वर्णिम विजय वर्ष नाम दिया गया है। सर स्वर्णिम विजय वर्ष क्यों नाम दिया गया है, तो जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो विजय दिवस की 50वीं वर्षगांठ 16 जुलाई 2021 को मनाई गई। सर कौन सा विजय दिवस, तो देखिए 50 वर्ष पहले 16 दिसंबर को पाकिस्तान के तिरानवे हज़ार से अधिक पाकिस्तानी सैनिकों ने भारतीय सेना के सामने ढाका में आत्मसमर्पण किया था। तो 2021 में इसके 50 वर्ष पूरे हो गए हैं, इसलिए इसे स्वर्णिम विजय वर्ष नाम दिया गया है। जब हमने बांग्लादेश को आज़ाद कराया था और लगभग 9300 सैनिकों ने भारतीय सेना के सामने अपने हथियार डाल दिए थे, आत्मसमर्पण कर दिया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो बोनालू उत्सव का संबंध किस राज्य से है? असम, बिहार, कर्नाटक या फिर मणि मणिपुर। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि बोनालू उत्सव का संबंध यहाँ पर असम नहीं होगा, यहाँ पर तेलंगाना कर लीजिए। तो ये तेलंगाना का एक जो है उत्सव है बोनालू उत्सव, ठीक है ना, और अभी हाल ही में मनाया गया है, इसलिए आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये है आपका तेलंगाना, ठीक है। देखिए, और इसका आंसर भी हो जाएगा तेलंगाना। तो याद रखिएगा तेलंगाना में बोनालू उत्सव मनाया गया है। देखिए कुछ जानकारी डिस्क्रिप्शन में आपको सही पता चल जाएगा। तो बोनालू तेलंगाना का पारंपरिक लोक उत्सव है जो हर साल तेलुगु के आषाढ़ महीने में मनाया जाता है, ठीक है। तो आषाढ़ महीने में इसको मनाया जाता है। बोनालू उत्सव तेलंगाना से रिलेटेड है। बोनालू उत्सव में हैदराबाद और सिकंदराबाद की 25 मंदिरों में देवी महाकाली को पारंपरिक बोनम यानी भोजन की पेशकश करते हैं। तो बोनालू उत्सव पर क्या किया जाता है कि हैदराबाद और सिकंदराबाद जुड़वा शहर है, ये भी याद रखिएगा, इनका इनको भारत का जुड़वा शहर कहा जाता है, हैदराबाद और सिकंदराबाद को। तो यहाँ पर स्थित 25 महाकाली के मंदिरों में उनके जो है भोजन जिसे बोनम कहते हैं उसकी पेशकश जो है की जाती है। 25 मंदिरों में यहाँ पर भोजन की व्यवस्था की जाती है। आगे बढ़ते हैं। कान्यकुब्ज किस भारतीय शहर का प्राचीन नाम है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत से लोग इसको स्किप करके आते हैं। एनटीपीसी में पूछा गया कि कान्यकुब्ज जो है किस भारतीय शहर का नाम है? कंबोज, कन्याकुमारी, कन्नौज या फिर कांचीपुरम। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है सी, यानी कि कन्नौज को प्राचीन समय में कान्यकुब्ज कहा जाता था। देखिए तो कान्यकुब्ज कन्नौज का पुराना नाम है। कन्नौज को महोदय श्री के नाम से भी जाना जाता है। यह अपने इत्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। आपको पता है कन्नौज में सबसे ज़्यादा सेंट का निर्माण होता है, तो अपने इत्र उत्पादन के लिए कन्नौज प्रसिद्ध है, जिसे प्राचीन नाम कान्यकुब्ज के नाम से जाना जाता था। आगे बढ़ते हैं।
तो अगला सेगमेंट है हमारा कि हम डेली आपसे एक प्रश्न पूछते हैं जिसका जवाब लोग जो भी देते हैं उनका नाम आपको स्क्रीन पर दिखाई देता है। तो कल हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि जो आपका लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है, सही आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। आइए देखते हैं किस किस ने यहाँ पर जवाब दिया है। शैलेंद्र चौधरी ने एक बार फिर बहुत अच्छी यहाँ पर जानकारी दी है। इन्होंने वल्लभ भाई पटेल जी का पूरा नाम भी बताया है, सारी जानकारी दी है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। उसके बाद लवली तिवारी ने भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर जानकारी दी है। उन्होंने भी पूरा मतलब पाँच सौ बासठ प्रेसिडेंसियों को एक साथ करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है। तो ये जो कमेंट्स आपको दिख रहे हैं, इन कमेंट्स को आप पढ़ लिया कीजिए, क्योंकि कुछ नई यूनिक जानकारी शैलेंद्र चौधरी, लवली तिवारी और आपके सोनम चौहान जी के द्वारा यहाँ पर दी गई है। बाकी अन्य कमेंट की बात करते हैं तो सचिन पाराशर ने बिल्कुल सही जानकारी दी है, सोनम चौहान ने यहाँ पर बहुत अच्छी जानकारी दी है। उसके बाद रानू आनंद ने कहा सर मेरा टारगेट है कि मैं आपके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करूंगी, thanks. बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आप लोगों से भी ये निवेदन है कि कृपया चैनल को शेयर किया कीजिए भाई, बहुत मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में। अगर आप शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे तो उससे हमको थोड़ा अंदर से इनिशिएट हमको लगता है कि कुछ और अच्छा आपके लिए हम करें, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूजा दांगी सर बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे लिए इतनी मेहनत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप हमको जो है यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट देते हैं, उससे हमको बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद रानू आनंद सर, ये तो हो गया, ठीक है ना। उसके बाद पूजा दांगी ने बिल्कुल सही बताया, पूजा दांगी ने यहाँ पर आंसर भी दिया सरदार वल्लभ भाई पटेल। राधेश्याम शुक्ल ने बताया नाइस क्लास और आंसर सरदार वल्लभ भाई पटेल। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, ऐसे कमेंट करते रहिए और एक दूसरे के कमेंट को जरूर पढ़ लिया कीजिए। आइए देखते हैं आज का प्रश्न जो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आइए देखते हैं। देखिए, किस घटना से आहत होकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? बताइए ऐसी कौन सी घटना थी जिससे आहत होकर के जो गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। चलिए एक क्लू दे देते हैं आपको। तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में भीड़ ने यहाँ पर एक पुलिस थाने को जला दिया था, जिसमें कि कुछ पुलिसकर्मी भी जिंदा जला दिए गए थे। तो इस घटना से आहत होकर के गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। अब ये कौन सी घटना थी वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। बाकी आपको बता दें, रोज दोपहर साढ़े बारह बजे MPPSC वालों के लिए प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं हम। अर्थव्यवस्था, विज्ञान, सभी का प्रैक्टिस सेट जो है UNIT 9 सबका प्रैक्टिस सेट हम लेकर के आते हैं। अब आज से आपके लिए क्या स्टार्ट हो रहा है MPPSC वालों के लिए स्पेशल, तो आज से आपका क्विक रिवीजन स्टार्ट हो रहा है, यानी आपके पास गिनती के छः दिन बचे हुए हैं, छः दिन में लगातार क्विक रिवीजन कराएंगे। यानी कि आज हम आपके लिए टॉप 100 जो है UNIT 9 के प्रश्न, जिनमें से टॉप 50 प्रश्न का पहला पार्ट आपके सामने आज आ जाएगा। क्विक रिवीजन रैपिड फायर प्रश्न होंगे और यहाँ पर रिवीजन आपका शुरू हो चुका है, ठीक है। बाकी आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हैं पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए। ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। साथ ही आपको बता दें एसएससी जीडी और एमपी पुलिस के लिए नए batch free of cost start हो रहे हैं, बहुत जल्दी आपके सामने उनकी घोषणा कर दी जाएगी, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।